Hello everyone, welcome back to Vishesh Classes. आज जो हम लेक्चर करेंगे वो हम करेंगे database query using SQL. ये हम जो लेक्चर सीरीज शुरू कर रहे हैं ये हम HPSC PGT computer science से शुरू कर रहे हैं, अ, क्योंकि अ, अभी क्योंकि एग्ज़ाम बहुत पास है, सितंबर में अ, कुछ एग्ज़ाम्स की डेट आ गई है, ठीक, सबकी नहीं आई है पर कुछ की आ गई है। तो जो ये नोट्स हैं ये हैंड रिटन है, अ, क्योंकि कुछ की आ गई है तो हम अ, कोशिश करूँगी कि मैं कुछ सिलेबस आपको कंप्लीट कराऊँ, जितना हो सकेगा मैं उतनी आपको कोशिश करूँगी कंप्लीट कराने की। इस लेक्चर में हम मैथ्स फंक्शन कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ये सब हैंड रिटन नोट्स हैं, जितने नोट्स होंगे मैं आपको कम करने की कोशिश करूँगी, आप साथ साथ इसको कर सकते हैं। लास्ट में मैं कोशिश करूँगी कि आपको नोट्स प्रोवाइड करा सकूँ, पर मैं नहीं करा सकूँ तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहें और साथ साथ अपडेट आपको मिलती रहेगी। और अगर आप चैनल के साथ साथ हमारे Facebook चैनल के साथ भी बने रहेंगे तो वहाँ से आपको नोट्स शायद मिल सकते हैं, ठीक है। तो आप हमारे चैनल और Facebook के साथ बने रहें ताकि आप नोट्स से जुड़े रहें। तो फर्स्ट हम जो शुरू करते हैं वो हम शुरू करेंगे मैथ्स फंक्शन। तो फर्स्ट आता है power. देखो ये फंक्शन जैसे कि power नाम से ही पता लग रहा है कि क्या है power. तो फंक्शन क्या यूज़ करता है, रिजल्ट देगा कि एक क्या होगा, स्पेसिफाइड एक्सपोनेंट नंबर देगा और एक स्पेसिफाइड क्या होगा, बेस नंबर। मतलब क्या होगा, दो पैरामीटर लेगा, एक बेस और एक एक्सपोनेंट। बेस वैल्यू कभी भी नेगेटिव, बेस वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव हो सकेगी, पर एक्सपोनेंट कभी भी क्या होगा, नेगेटिव नहीं होगा। बेस और एक्सपोनेंट क्या हो सकते हैं, फ्रैक्शन में ज़रूर हो सकते हैं। मतलब ये क्या कहना चाहता है, देखो एक आपके पास एक बेस नंबर होगा और उसकी क्या होगी, कोई भी एक्सपोनेंट वैल्यू होगी, ठीक है। बेस नंबर आपका नेगेटिव हो सकता है पर एक्सपोनेंट ये वाला जो नंबर है ये कभी भी नेगेटिव नहीं होगा, ठीक है। पर बेस और एक्सपोनेंट दोनों का दोनों क्या हो सकते हैं, फ्रैक्शन में हो सकते हैं, ठीक है। I hope आपको क्लियर होगा। तो यही आपका क्या है, power है। तो इसका जो सिंटेक्स है वो क्या है, power ए बी, ठीक है। power ऑफ ए बी मतलब अगर हम इसको करके चलें तो power ऑफ मतलब ए की पावर बी, तो यहाँ पे जो ए है वो है बेस नंबर और बी क्या है, एक्सपोनेंट नंबर, ठीक है। तो यहाँ से क्या है, example select power seven two, अगर हम एग्जाम्पल लेके चलें तो यहाँ पे अगर हम सेवन की पावर टू करके देखें, सेवन की power सेवन की पावर टू, तो यहाँ पे जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, फोर्टी नाइन, ठीक है। तो I hope यहाँ से आपको क्लियर हुआ होगा। तो नेक्स्ट आता है round. तो ये फंक्शन क्या है, नेक्स्ट फंक्शन जो मैथ्स फंक्शन में है, this function is use to round off a specified number to a specified decimal places. देखो जैसे round ऑफ करने के काम आता है, मतलब कि कुछ डेसिमल प्लेसेस में हम round ऑफ कर देते हैं। ये फंक्शन हमेशा और एक्सेप्ट करता है only all type of numbers, positive negative zero, सब तरह के नंबर ये एक्सेप्ट करता है। एक्सेप्ट करेगा सिर्फ fraction number. Function always returns a number after rounded to the specific decimal places. आप बताओगे कि कितने डेसिमल प्लेसेस तक आपको round ऑफ करना है तो ये आपको दे देगा। तो सिंटेक्स भी यही होता है इसका कि आपने क्या दिया, round, number, decimals और ऑपरेशन क्या आप परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो एग्जाम्पल करके सिलेक्ट round और आपने क्या दिया twelve point three four five six और कितने डेसिमल प्लेस तक टू। अब देखो जैसे कि अब यहाँ पे आप एक आ, आ, सीखने वाली बात है कि क्या है twelve point three four five six और टू बोला आपने, ठीक है। आपने बोला कि दो डेसिमल तक करके देखो, तो यहाँ पे ध्यान देने वाली क्या बात है, अगर आपने दो तक बोला है तो नेक्स्ट आपके पास डिजिट क्या था फाइव, तो जब आप दो तक दोगे तो आपका जो ये थ्री फोर है ये फोर क्या है फाइव में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि जो नेक्स्ट डिजिट थी ना वो फाइव या फाइव से ग्रेटर थी, ठीक है। अगर फाइव या फाइव से ग्रेटर है तो जो ये वाली डिजिट है ये आपकी किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, एक बड़ी हो जाएगी, ठीक है। अगर यहाँ पे होता, सपोज अगर यहाँ पे होता आपके पास twelve point three four two zero, ठीक है, तो ये अगर हम इसका round ऑफ करते तो यहाँ पे थ्री फोर ज़ीरो ज़ीरो ही होता, क्यों, जो नेक्स्ट डिजिट थी वो फाइव से लेस देन थी। तो I hope ये क्लियर हो गया होगा। तो round ऑफ का मतलब round करना क्या है, round ऑफ डेसिमल प्लेसेस में round ऑफ कर देना। हालांकि टू तक था तो यहाँ पे टू से हो गया, तो three four three four twelve point three four five six का टू डेसिमल तक कितना, तो आउटपुट क्या आ जाएगा twelve point three five zero zero. Next आता है mod। दो जो mod फंक्शन है SQL में वो क्या होता है, फाइंड द रिमाइंडर। mod का क्या मतलब है, रिमाइंडर फाइंड ऑफ करना of one number divided by another, ठीक है। ये फंक्शन क्या रिटर्न करता है, remainder of dividend divided by the divisor. अगर डिवीज़र ज़ीरो है तो ये क्या रिटर्न करेगा, नल, मतलब आपका डिवाइड करने वाला ही ज़ीरो हो गया, मतलब डिवीज़र ही ज़ीरो हो गया, तो ये क्या रिटर्न कर देगा, नल। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, mod एन और M, N M, N mod का साइन एम और एन mod एम, जहाँ पे एन आपका डिविडेंड है और एम आपका क्या है, डिवीज़र है जो डिवाइड करेगा। तो सिलेक्ट mod, इसका एग्जांपल देख लेते हैं। Select mod thirty six divide by M मतलब six as remainder, as remainder मतलब रिमाइंडर में ये वैल्यू देगा। तो thirty six divide by six, अब यहाँ पे क्योंकि हमें रिमाइंडर बताना है, mod वैल्यू क्या देगा, रिमाइंडर। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो क्या आएगा, thirty six divide by six. तो यहाँ पे जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ से इससे क्या हो जाएगा सिक्स, तो रिमाइंडर क्या आया हमारे पास ज़ीरो। तो यहाँ पे इसकी mod वैल्यू क्या आ जाएगी, ज़ीरो। तो I hope आपको math functions तो क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। नेक्स्ट video में हम टेक्स्ट फंक्शन करेंगे, तो बने रहे हमारे चैनल के साथ। मैं जितनी जल्दी होगा सिलेबस कंप्लीट कराने की कोशिश करूंगी, पर आपको हमारे चैनल के साथ बना रहना बहुत ज़रूरी है। और ये नोट्स आपको साथ साथ आप कॉपी भी कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगी कि नेक्स्ट मैं आपको पूरा कंप्लीट कराने की कोशिश करूँ नोट्स के साथ, ठीक है। ये हैंड रिटन नोट्स हैं, अगर जितना आप आ, आ, को समझ आए आप कर सकते हैं, बाकी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं जो भी आपको पूछना है। तो नेक्स्ट फंक्शंस के लिए आप बने रहे हमारे चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.